साइड, पांच हजार सराप, पिकर दस, एम्बुलनस को रास्ता नहीं देंगे तो दस और लाइसन्स के पांच अजार, आर्सी के पांच अजार, पेलीईशन के 10 हजार, एंशूरेंस के दो हजार दोस्तो मैं आपको बताना चाहूंगा अगर आपका कही चलान कट जाये चलान बरने का उस टाइम आप ओफिस में जाएए ओफिस में जाकर उस चलान को समंदित ओफिसर को दिखाईए दिखाने के बाद जो डोकुमेंट आप पेस करेंगे जितने भी डोकुमेंट आप जिनका आपका चलान कटा हुआ है समंदित अधिकारी को दिखाएंगे तो उस कि ऊसमें से उसमें से आपके जैसे लाइशेंस जराएंगे सिर्प रुपे आरशी 5000 अगर वह आप दिखाएंगे 70 रुपाई जासेजार यार्ठ दिखाएंगे तो 100 रुपे इससे आप बिलकुल निष्टन रहिए क्योंकि अभी मैं आपको बताना चाहूंगा जागरुकता की कमी के कारण कुछ लोग पूरा चलांद बढ़ रहे हैं जागरुकता की कमी के खारण कुछ लोग पूरा का पूरा चलांद बर देते हैं और उससे क्या होता है कि जैसे ही वो चलांद बरेंगे तो उनके पूरे पैसे लगेंगे लेकिन मैं आपको बताता हूँ चैकिन के दुरान यदि वहान के डाक्योमेंट नहीं होने के चलांद होता है तो उसके कागजात चैक कराकर रद करवा सकते हैं इसलिए परति एक डाक्योमेंट जो भी आप कागज लेके जाएंगे उसका सो रुपए जुरुमाना जमा करवाना होगा चलांद का बुगतान करने वाले चालकों को इस तरह से की जानकरी देते हैं उनका मकसद है कि यातायात नेमों का पालन हो और दुरुगटने कम हो अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ इसमें गलत क्या है कुछ लोग कहते हैं कि करवशन बढ़ेगा करवशन तो आप बढ़ा रहे हो आप रिश्वत को बढ़ावा दे रहे हो और उससे निपटने के लिए आप खुद उसके जुम्मेवार हो क्योंकि यार एक बात बताईए मुझे हेलमट हजार उपए का लगा लो वो आपकी खोपड़ी की सेफ्टी करेगा आपके परिवार की सेफ्टी करेगा आपके उपराप का पूरा प्रिवार डिपेंड करता है लेकिन हम अपने लाल्च में कि कोई नहीं जानकार होगा कोई पुलिस वाला छटवा देगा या कोई और छटवा देगा अब ऐसा नहीं चलेगा क्योंकि हमने अपने जेश को बदलना है और एक जागरिती लेके आनी है